नमस्कार दोस्तों मैंना नाम है अमित स्वागत है आप तब का डिफेंस डिकोड पे और इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ अपडेट्स के बारे में तो सबसे पहला अपडेट में बात करेंगे LCA Navy को लेके तो जिहां दोस्तों LCA Navy को लेके DRDO ने कल ही Arrested Landing कंड़क की थी वो भी नाइट में गोवा के सोर बेस टेस्ट फैसलेटी से जिसे आप लोग आई एनस हंसा कहते हो तो वहां से इस Arrested Landing को कंड़क किया गया है और इसने सक्सेस्फूली सभी पैरामिटर्स पे यह लेंडिंग परफॉर्म की है जहां तक बात है नाइट में टेक आफ की तो उसको अल्रेडी कंड़क कर लिया गया था तो इस तरह से इसके नाइट में Arrested Landing करना ये दरसाता है कि इस तरह की टेकनोलोजी को लेके DRDO ने इससे हासिल कर लिया है जो कि यूज होने जा रहा है जो भी DRDO नेवी के लिए जो फाइटर जैट्स डियाइन करने वाली है उन में इस्पेशली फिफ्ट जेनरेशन नेमका में जो की एमसी ये का नेवल वर्जन होगा अब बात कर लेते हैं कि कौन को सी टेकनोलोजी को LCA नेवी ने प्रूव कर दिया है और किस तरह से ये डि जो की आमोमन ज़रूरत होती है जब आप कैरियर पर लेंड कर रहे होते हो तो उस ताइम आपको जो स्पीड रखनी होती है वो लोर रखनी होती है और उस चीज़ को देखते हुए आप लोर स्पीड पर कहीं फॉल ना कर जाओ तो लिफ्ट को मेंटेन करने के लिए ये ले इरेक्शनल स्टेविलिटी ये देने जा रहा है आपके एरक्राफ्ट को जब वो कैरियर पर लेंड करेगा तो उस चीज़ को भी अचीव कर लिया गया है अगर ऐसे नेवी को कंपेर करते हो एरक्राफ्ट के तेज़स से तो इसके नोज़कों को डाउन रखा गया है ताकि कैरियर पर लेंड करते वक्त आपको जो वायर है स्पेशली जो फ्रेंट वियू है वो आपको क्लियर दिख सके इसलिए थोड़ा सा नोज़कों को डाउन एंगल पर रखा गया है और एरफोर्स के तियस के कंपेर में इसके जो लेक्स हैं उसको भी काफी स्टॉंग बनाया और इनको टेस्ट कर लिया गया है ऐसा भी पैरेमिडर्स पर बात करते हैं अगले अपडेट की तो वो है इंडियन एरफोर्स के लिए जो तक्रीबन 56 एवरो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट रिप्लेस के जाने थे तो उसको लेके टाटा और एयरबस के साथ मिनिस्ट्री वारता में थी एयरबस के C295 को लेके और इस पर कॉस्ट नेगोशेशन चल रहे थे और अब ऐसी खबरे आ रहे हैं कि इस पर जो कॉस्ट नेगोशेशन है उसे कंप्लीट कर लिया गया है और मिनिस्ट्री आप डिफेंस ने अपने मीडिया रिलीज में ऐसा बताया है कि ज 62 इस तरह के ट्रांसपोर्ट एरक्राफ भारत लेने वाला है और जिसकी जो कॉस्ट है वो तक्रीवन 3 बिलियन डॉलर के राउंड आ की जा रही है जो कि बासट C295 के लिए होंगे और ऐसा बताया जा रहा है कि इस डील को इसी एयर में साइन कर लिये जाएगा तो आप टे है नेक्स अपडेट की तो वह है इंडिया के डिफेंस एक्सपोर्ट को लेके और डिफेंस टेकनोलोजी को लेके तो जीहां दोस्तों इन सब चीजों को देखते हुए इंडिया तक्रीवन 250 के अराउंड जो डिफेंस स्टार्ट अपस हैं उनको फाइनेंस करने जा रहा है और उनसे ऐसी मांग की है कि आर्म सोर्सेस के लिए 50 के अराउंड नए इनोवेशन करके दिखाएं आने वाले 4 से 5 सालों में और डिफेंस मिनिस्टर इस चीज के लिए तक्रीवन 500 क्रोल के अराउंड जो रूपय है उसे लाइन पर रखने वाली है अगर किसी डिफेंस जो इनोवेटर है वो बनाया जाए ना कि इंपोर्टर हो इंडिया तो कुछ इस तरह की सोच लेके जो इनोवेटिव स्टाटप से उनको फंड करने की प्लानिंग चल रही है तो इस विक अप्डेट को लेगी इतना ही जहिंद झाल जो इनोवेटर है यहिंद